आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे संस्कृत पीयूषम कक्षा छह की संस्कृत की पुस्तक है। तो इसमें बच्चों आज हम बात करेंगे द्वितीय पाठ, ये पुनरावलोकम दो है। तो सबसे पहले बच्चों इस वीडियो में हम इसको पढ़ेंगे, इसका हिंदी अनुवाद देखेंगे और इसके बाद हम इसके अभ्यास के प्रश्न हल करेंगे। तो आइए बच्चों इसको हम पढ़ते हैं और पढ़ने के साथ साथ हम इसका हिंदी भी देखते हैं। तो द्वितीय पाठ, पाठ दो, पुनरावलोकम दो, यानी पुनरावृत्ति दो है। पुल्लिंगम, ये पुल्लिंग के बारे में बात की गई है, एक वचन, पुल्लिंगम एक वचन यानी पुल्लिंग एक वचन। ऐसा कह, यह कौन है? ऐसा छात्रा, बच्चों आपकी सुविधा के लिए हमने इसमें हिंदी भी लिख दिया है। ऐसा कह, यह कौन है? ऐसा छात्रा, यह छात्र है। ऐसा किम करोति, यह क्या करता है? ऐसा छात्रम पुस्तकम पठति, यह छात्र पुस्तक पढ़ता है। आगे है द्विवचनम, हम द्विवचन की बात करेंगे। तो एतो कौ, ये कौन है, यानी ये दो कौन है। इसमें चित्र में दो हाथी दिखाया गया है, इसमें एक बालक दिखाया गया है, एक बच्चा दिखाया गया। तो एक वचन की बात, पुल्लिंगम एक वचन यानी पुल्लिंग एक वचन की बात की गई है। अब यहाँ पर पुल्लिंगम द्विवचन की बात की गई है, तो यहाँ पे दो हाथी चित्र में दिखाए गए हैं। एतो कौ, ये कौन है? एतो गजो, ये हाथी हैं। एतो किम कुरुतः, ये क्या करते हैं? तो एतो गजो जल पीबतः, ये हाथी पानी पीते हैं। अब इसके बाद बहुवचन, पुल्लिंगम बहुवचन। अब है एते के, ये कौन है? एते कपोता, ये कबूतर हैं। एते किम कुर्वन्ति, ये कबूतर क्या, ये क्या करते हैं? एते कपोता, कपोता तंडुलान खादन्ति, तंडुलान में चावल होता है, ये सब कबूतर चावल खाते हैं। स्त्रीलिंगम एक वचन, ऐसा का, ये कौन है? ऐसा बालिका, यह बालिका है। ऐसा किम करोति, यह क्या करती है? ऐसा बालिका अम्बाम नमति, यह बालिका माँ को नमस्कार करती है। द्विवचन यानी स्त्रीलिंगम द्विवचन, स्त्रीलिंग द्विवचन। एते के, ये कौन है? एते अजय, ये बकरियां हैं। इसमें चित्र में बकरी दिखाई गई है, अजा मीन बकरी होता है। एते किम कुर्तः, ये क्या करती हैं? एते गजे घासम चरतः, ये बकरियां घास चरती हैं। फिर स्त्रीलिंगम बहुवचन, एता का, ये सब कौन है? एता बालिका, ये सब लड़कियां हैं। एता किम कुर्वन्ति, ये लड़कियां क्या करती हैं? एता बालिका पुस्तकानि पठन्ति, ये लड़कियां पुस्तक पढ़ती हैं यानी पुस्तकें पढ़ती हैं। अब नपुंसकलिंगम एक वचन, नपुंसकलिंग एक वचन।
या क्या है? नपुंसकलिंग बच्चों जानते हो कि निर्जीव वस्तुओं के लिए प्रयोग किया जाता है। तो एक वचनम, एक वचन, यह क्या है? एतत् किम, यह क्या है? एतत् पुष्पम, यह फूल है। एतत् पुष्पम क्रीदश, क्रीदशम यानी एतत् पुष्पम क्रीदशम, यह फूल कैसा है? एतत् पुष्पम सुंदरम, यह फूल सुंदर है। द्विवचनम, एते के ये क्या है? एते फले ये फल है। एते फले क्रीदसे ये फल कैसे हैं? एते फले मधुरे ये फल मीठे हैं। बहुवचनम, एतानि कानि ये सब क्या हैं? एतानि चित्राणि ये सब चित्र हैं। एतानि चित्राणि क्रीदशानि ये चित्र कैसे हैं? एतानि चित्राणि सुंदराणि ये चित्र सुंदर हैं। अब आगे हम बात करेंगे खा युष्मद अस्मद शब्द के बारे में, यानी मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष के बारे में। अध्यापका, अध्यापक, हे बालका, हे बालक, त्वं किम पठसि, तुम क्या पढ़ते हो? बालकः, बालक, श्रीमन, श्रीमान, अहम इतिहासम पठामि, मैं इतिहास पढ़ता हूँ। अध्यापकः, अध्यापक, हे बालको, हे बालक, हे बालको यानी बालको, हे बालकों, युवाम किम पठतः, तुम दोनों क्या पढ़ते हो? बालको, अवाम संस्कृत भाषां पठावा, हम दोनों संस्कृत भाषा पढ़ते हैं। अध्यापकः, अध्यापक, शोभनम इयं भाषा सरला मधुरा चा अस्ति, यह भाषा सरल और मधुर है। अध्यापकः, अध्यापक, हे बालका यानी हे बालकों, वयम विज्ञानम यानी युवम किम पठतः, तुम सब क्या पढ़ते हो? श्रीमन, श्रीमान, वयम विज्ञानम पठाम, हम सब विज्ञान पढ़ते हैं। अध्यापक, अध्यापकः बाढ़म, अध्यापक, विज्ञानम जीवने आवश्यकम भवति, विज्ञान जीवन में आवश्यक होता है। जानीथ, यानी विज्ञान जीवन में आवश्यक होता है। जानीथ। पठनेन ज्ञानम भवति, पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है। क्रीडनेन चा शरीरम स्वस्थम भवति, और खेलने से चामीन और होता है, और खेलने से शरीर स्वस्थ होता है। बालका, बालकों, आम श्रीमन, आम मीन हाँ श्रीमान। वयम मनोयोगेन पठाम, हम सब मनोयोग से पढ़ते हैं। स्नेहम खेलाम, स्नेह से खेलते हैं। स्नेह स्नेह, स्नेहेन, सॉरी, स्नेहेन खेलामः, स्नेह से खेलते हैं। सदा प्रसन्नः प्रसन्नाः च भवामः, और सदा प्रसन्न रहते हैं। अब हम इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। ऐसा मीन यह, ये पुल्लिंगम में प्रयोग किया जाता है, और ऐसा ये स्त्रीलिंग है, यह, एतत् यह नपुंसकलिंग, एतो ये दोनों, एते ये दोनों। अब यहाँ पे ये पुल्लिंगम में बताया गया, यह स्त्रीलिंगम बताया गया, नपुंसकलिंगम में होता है, बताया गया है। तो पहले हम पुल्लिंगम की बात करते हैं, पहले पुल्लिंगम के विषय में पढ़ लेते हैं। तो ऐसा यह, एतो ये दोनों, एते ये सब, त्वम तुम यानी तीनों लिंग, अहम मैं, ये पुल्लिंगम है। इसके बाद स्त्रीलिंगम है। ऐसा यह, एते ये दोनों, एता ये सब, युवाम तुम दोनों, तीनों लिंग के लिए, और ये अवाम आवाम हम दोनों। इसके बाद नपुंसकलिंग, तो यहाँ पे एतत् यह, एते ये दोनों, एतान ये सब, यूयम तुम सब, वयम हम सब। अब इसके बाद हम इसका अभ्यास प्रश्न देखते हैं। तो सबसे पहले दिया गया है कि सर्वनाम शब्दानाम प्रयोग प्रयोगम पश्यति। इसमें सर्वनाम शब्द का प्रयोग हमें देखना है, कहाँ कहाँ पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया गया है। तो जैसे दिया गया है कि छात्रा पठति, तो यहाँ पे छात्रा क्या है, ये संज्ञा है, और यहाँ पे सर्वनाम का प्रयोग इसके लिए क्या किया, कहा पठति, तो कहा क्या है, ये सर्वनाम है। इसी तरह से अश्वाह धावती, तो अश्वाह क्या है, ये संज्ञा है, और ते है, ते धावंती, ये सर्वनाम है। तो यहाँ पे हम अंडरलाइन किए दे रहे हैं, जो ये हमारा ऊपर जो ये छात्रा ये क्या है, संज्ञा है, और ये सर्वनाम है, ये संज्ञा है, ये सर्वनाम है। इसे दूसरे वाक्य में देखते हैं, छात्रा वदति, तो यहाँ पे छात्रा क्या है, संज्ञा है, और सा वदति यानी छात्र के लिए सा का प्रयोग किया गया है, तो ये सर्वनाम हो जाएगा। बालका नमति, तो यहाँ पे बालका के लिए ऐसा प्रयोग किया गया है, तो ये हो जाएगा ऐसा, यानी ये सर्वनाम हो जाएगा। अब हम आगे आते हैं, इसके बाद पत्रम पतति, तो पत्रम क्या है, ये संज्ञा है, और तत् तत् पत्ते के लिए आया है, तो यहाँ पे ये सर्वनाम हो जाएगा, इसमें अंडरलाइन कर देंगे। इसके बाद बालको गच्छतः, तो बालको, बालकों के लिए तो शब्द का प्रयोग किया गया है, तो गच्छतः, तो तो शब्द जो है सर्वनाम हो जाएगा।
अब हम आगे आते हैं इसमें ये बताया गया है कि किसी वस्तु व्यक्ति, वस्तु, स्थान या गुण या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। कहने का मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान तथा गुण और या हम कह सकते हो भाव के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। जैसे बालक है, कलम है, प्रयाग है, सुंदरता है, कोमलता है, ये सब क्या है? संज्ञा शब्द हैं। और सर्वनाम क्या है कि संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह, वह, कौन, मैं, तुम आदि। जैसे बालक जाता है तो बालक क्या हो जाएगा? संज्ञा हो जाएगा। अगर हम जाए कहेंगे कि वह जाता है तो बालक के लिए वह का प्रयोग किया गया है तो यहाँ पर ये बाल, वह सर्वनाम हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न इसमें दिया गया है कि चित्रानुसारम संस्कृत उत्तरतः, चित्र के अनुसार संस्कृत में उत्तर देना है। एतो को ये दोनों कौन है? एतो कपोतो ये दोनों कबूतर हैं। एता किम कुर्वन्ति, ये सब क्या करती हैं? एता नमंत, ये सब नमन करती हैं, यानी प्रार्थना करती हैं, नमस्कार करती हैं। एतानि कानि सन्ति, ये सब क्या है? तो एतानि कमलानि सन्ति, ये सब कमल के फूल हैं, यानी कमल हैं। अब प्रश्न संख्या चार है कि मध्यम पुरुष से क्रिया, क्रियाया प्रयोगम कुरुतः। तो यहाँ पर हमें मध्यम पुरुष क्रिया का प्रयोग करना है। तो त्वम यहाँ पे लिख दिया गया है, तो त्वम इसमें मध्यम पुरुष क्रिया क्या हो जाएगा? लिखसी। इसके बाद आता है युवाम पठतः और यूयम धावत धावत। इसके बाद है उत्तम पुरुष कुर्त कुर्तः प्रयोगम कुर्त कुर्त। तो इसमें अहम शिक्षकम नमति और अवाम पुस्तकम पठावः वयम भोजनम कुर्मः। इसके बाद संस्कृत भाषायाम अनुवादम कुर्तः, इसको संस्कृत भाषा में अनुवाद करना है। तो अनुवाद देख लेते हैं। मैं खेलता हूँ, अनुवाद हो जाएगा अहम क्रीडामि। हम सब खेलते, हम सब खाते हैं, वयम खादामः। हाँ वह हंसती है, सा हंसती। और घा है तुम दोनों लिखते हो, युवाम लिखता। अंगा है ये वे बालिकाएं हैं, ताह बालिका संति। और चाहे यह फल गिरता है, इदम फलम पतति। इसमें हमें क्रियापद से मेल कराना है। तो जैसे हम इसमें कुछ उदाहरण लिख दिए हैं, इसी के आधार पर आपको और कर लेने हैं। जैसे केशवः पठति एक उदाहरण के तौर पर दे दिया गया है, तो हम लिख सकते हैं कि सह पठति और बालकः पठति और ये हो जाएगा बालिका पठति। उसी तरह से केशवो पठतः, रेशमे पठतः, ते पठतः, बालकाः पठन्ति, बालिकाः पठन्ति और ता पठन्ति। इसी के आधार पर हम और सब बना सकते हैं। जैसे केशवो है, बालको ये भी हो जाएगा पठतः, इसी तरह से बालिके पठतः, तो इस तरह से हम बना सकते हैं। ते पठतः, रेशमे पठता तो इस तरह से हम इसी के आधार पर जो वाक्य दिए गए हम सब में एक एक उदाहरण के तौर पर लिख दिए हैं। अब इसके बाद आता है मंजूषा पद सह, सहायन वाक्यानि रचयति। इसमें आपको संस्कृत में इसको, ये वाक्य को कैसे बनाया जाता है, कैसे बनाएँगे, हम इसको देखेंगे। तो ये पुल्लिंग है, बालकाः गच्छति। तो जब बालकाः गच्छति तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? सह गच्छति, ऐसा गच्छति, कह गच्छति। इसी तरह से गच्छत मीन क्या होता है बच्चों? जाता है और गमिष्यत मीन होता है जाएगी और जाएगा और गच्छत मीन होता है जाए या जाएँ या जाएँ। अब आता है स्त्रीलिंग में बालिका गमिष्यति, यानी बालिका जाएगी। तो अब यहाँ तो ये हो जाएगा। अब इसमें क्या लिख सकते हैं? सा गमिष्यति, ऐसा गमिष्यति और का गमिष्यति। इसके बाद नपुंसकलिंग में वाहनम गच्छतु, तो ये हो जाएगा तत् गच्छतु, एतत् गच्छतु, किम गच्छतु। तो यही शब्द हमको इसमें लिख देना है। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं जैसे भी हमने बताया है। जैसे बालकः गच्छति तो सः गच्छति, एषः गच्छति, कः गच्छति हम लिख सकते हैं। इसके बाद हम इसके साथ बालिका गमिष्यति, सा गमिष्यति, एषा गमिष्यति, का गमिष्यति, इसमें हम नीचे और भी लाइन में अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। फिर इसके बाद नपुंसक लिंग के बारे में बात की गई तो वाहनम गच्छतु, तत् गच्छतु और एतत् गच्छतु, किम गच्छतु। तो बच्चों यहाँ पर ये पाठ हमारा समाप्त होता है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।